नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION NEWS और मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार विधानसभा चुनाव की सरगर्मी तेज है, शंखनाद हो चुका है, पहले चरण का मतदान भी हो चुका है और दूसरे चरण का मतदान तीन नवंबर को होना है, जिसके लिए अब हर एक राजनीतिक दल के नेता बिहार के कोने कोने में जाकर जनसभाओं को संबोधित भी कर रहे हैं। और इस कड़ी में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव भी आज पटना के एयरपोर्ट पर जब पहुंचे तब वहां पर मीडिया से मुखातिब हुए। मीडिया से मुखातिब होकर उन्होंने नीतीश सरकार पर जमकर हमला बोल दिया है। जी हां, nitish kumar की सरकार पर tejashwi yadav ने हमला बोला। साथ ही साथ उन्होंने nitish kumar के राज में भ्रष्टाचार को बढ़ा हुआ भी बताया। साथ उन्होंने कहा कि nitish kumar के कार्यकाल में बिहार में भ्रष्टाचार बढ़ा है। क्या कुछ कहा है और नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने, आप देखिए इस वीडियो में।
पैमाने पे भ्रष्टाचार हुआ है नीतीश जी के राज में, बीजेपी के राज में। साठ घोटाले जिसको विधानसभा में भी सरकार ने एडमिट किया है, माना है कि घोटाले हुए हैं, उसकी संख्या जो है साठ है घोटालों की, सृजन घोटाले जैसे बड़े बड़े घोटाले। और कुल तिजोरी का सरकारी तिजोरी में से लगभग तीस हजार करोड़ के भ्रष्टाचार हुए हैं। ये बिहार का पैसा है।
तो सुना आपने, नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav के ये कहने हैं और nitish kumar पर और nitish kumar की सरकार पर। और साथ ही साथ आपको मैं बता दूं कि बिहार में पहले चरण का मतदान हो चुका है। पहले चरण के मतदान के बाद tejashwi yadav ने ट्वीट करके बिहार की जनता को धन्यवाद भी कहा था कि साथ ही साथ उन्होंने बिहार की जनता को शुक्रिया अदा भी कहा, किया था। साथ ही कहा था कि इसी तरह प्रेम और आभार बनाए रखें। और अब तो ये देखना है कि पहले चरण का मतदान तो हो गया है, RJD जो है वो बिहार में RJD, RJD नेता, RJD के नेता tejashwi yadav ने कहा है कि बिहार में हमें पहले चरण के मतदान में बेहतर नतीजे आ, सामने आने को मिले, अनुमान ये लगाया गया है। साथ ही साथ उन्होंने इसके लिए बिहार की जनता का धन्यवाद भी कहा था। और अब देखना यह है कि दो चरण के मतदान बाकी हैं जो कि तीन नवंबर और सात नवंबर को होंगे और दस नवंबर को बिहार में किसकी सरकार बनेगी इसका नतीजा आ जाएगा। तो अब देखना यह है कि आखिर दस नवंबर को बिहार में सरकार किसकी बनेगी। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत और विधानसभा चुनाव के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए NATION NEWS को। धन्यवाद।